नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जुही और आप देख रहे ही भारत का सबसे लोक्री यूटूब चैनल देशी भक्ती तो दोस्तों आज मैं आपको बताने माली हूँ ब्रशव लगनी की चारित्रिक विशेस्ताओं के बारे में जी हाँ दोस्तों व्रशव लगनी का स्वामी शुक्र होने की कारण व्रशव लगनी के जातक गोरा फून बा दिखने में आकशक और सुन्दर होते हैं शारिक रूप से पुष्ट, मस्त चाल एवं मजबूत कदकाथी के ये स्वामी होते हैं प्रशब लगने के जातक स्वाभिमानी एवं स्वच्छन विचारों वाले होते हैं सुभाब से ये दयालू एवं शहनसील भी होते हैं ये एक परिश्रमी जातक ही शालिक परिश्रम से आप कभी भी नहीं घवराते हैं इस लगने के जातक अपनी शोध प्रवर्ती के कारण नवीन नवीन खोज करते हैं और ये अडियल सुभाब के होने के कारण जो भी ये ठाल लेते हैं वो करके ही रहते हैं ब्रशब लगने के जातक साहसी एवं पराग्रमी होने के साथ साथ सहेंशील एवं शान्तिय प्रेवी होते हैं आकर्शक व्यक्ति के साथ बागपटूता के कारण आप अपने जीवन में सांसकारिक कारेों को सिद्ध करने में सफल होते हैं विद्वान पुरुष होने के कारण व्रशब लगने के जातकों को विभिन कलाओं, संगीत एवं साहित का उचित ज्यान भी रहता है। व्रशब लगने के जातकों की विचारों में सात्विक, कस्मशीन एवं कपरोकारी भी होते हैं। बहुमों की प्रतिवा के धनी, इच्छा शक्ती एवं धेरेबार होने की कारण आपकी उन्नती धीमी गती से होती है। दोस्तों व्रशब लगने के जो जातक होते हैं, वे हर समय कुछ न पुछ करने की, करते रहने की उन्ने धुन सावार रहती ही है। खाली वेटना उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। ये कोई न कोई योजना बना कर कार को रूप देने का प्रयास करते ही रहते हैं। साथ ही साथ यदि कोई भूलवश अनुचित कार अगर इनसे हो जाए तो ये घंटों पस्ताते रहते हैं, ये इनका सुभाव होता है। तो दोस्तों ये तो हो गई इनकी विशेस्ताओं के बारे में बात, आब हम बात करते हैं साबधानी की। साबधानी ये है कि तुला और धनू लगने के जात्कों से इने हानी का खत्रा हो सकता है।